असलाब अलेकॉम and a very warm welcome to Dr. Nashreeva Sarban and Skin Solutions और हम आपके साथ हैं, हमेशा की तरह हम आपसे मुलाकात करने के लिए आए हैं, आपसे पुछने के लिए हैं कि आप सब कैसे हैं और उसके साथ साथ कोई नो कोई ऐसा topic भी लेके आते हैं जिससे आपको कोई ऐसी information मिल सके घर बैठके कि आप अपनी कोई भी चीज जो के खराब हो रहे हैं या खराब हो सकते हैं इसको ठीक कर सकें regarding your hair, regarding your skin, regarding your nails and overall health also जी तो बताएं आप सब लोग कैसे हैं, खेरियत से हैं, क्या हो रहा है और आज का जो हमारा topic है जैसे कि आपको बता है कि हमारा आज का topic है under eyes basically under eyes या eyes के around जो area जो skin होती है तो हमारी बाकी face की skin और बाकी body की skin से बहुँआँ डिफरेंट होती है कैसे different होती है, because ये skin जो है, ये three times comparatively three times पत्ली होती है, thin होती है as compared to rest of our facial skin यानि के हमारे face की skin से three times ये skin पत्ली होती है क्योंके ये ज्यादा पत्ली होती है, तो इसके issues भी different होते है और जल्दी भी होते है comparatively पाटी skin के नसवर ठीक है, अच्छा इसमें आज की topic में हमने दोनों चीज़े cover करी है, जी हाँ, हम इसमें जो darkness है वो भी cover करेंगे और उसके साथ-साथ जो anti-aging या जो aging से related हमारी eyes के around skin के ओपर होता है, उसको कैसे correct करना है, उससे बचना कैसे है, वो सब कुछ हम साथ ही इसमें cover करेंगे ठीक है जी, अच्छा सबसे पहले हम आजाते हैं कि ज्यादा तर हमारे पास जो patients आते हैं और वो young भी होते हैं, उर में जो top पे एक issue होता है, वो होता है dark circles का, जी हाँ, dark circles का issue जो है वो बहुत ज्यादा common है, age related नहीं है और heavy, और आजकल तो भी कुछ ज्यादा ही हो गया है, the reason being कि जो लोग मतलब जैसे हमने दो साल घर के अंदर गुजारे हैं COVID में और वो lockdowns चलते हैं, फिर हम घरों में रहते हैं, उसमें gadgets का use बहुत जादा हो गया, gadgets मतलब आपके tablets हैं, आपके mobile phones हैं, आपके laptops हैं, आपके iPads हैं, यह चीजों का इतना ज्यादा use हो गया कि जिसकी स्टुडेंट्स पिचारे जो हैं, वो घर के अंदर जो थे वो रहना रह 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 थे और घर उसे ही पढ़ रह थे तो रात को या अपने लेजर टाइम अपने फ्री टाइम में भी वो गयाजट्स यूज कर ले थे और सुबह के ताइम जो अपनी ले ले थे ले थे वो ज्याधा जो है वो ऑडाउरख़ल phi kanske कांप्र में आना शुरु हो गई गेली रूटीन में रहते रहते यह सब ठोच होना शुरु हो गया है अब हम आजाते हैं कि इसके लिए हमने देखना क्या होता है सबसे पर्दे तो गही होता है कि जब प्लाग सर्कल्स होना चुरूर होते हैं तो लोग घर के अदर रूटीन को चेक करते हैं आपस्केहें तो नेगानी दो आ ख्लनानी रूटीन की चीज होती है आपने मोइस्टराइज करना हैं चैज़ sustainability या आप कोई और स्व capacities लगाते हैं ऐक आईस के राउंड में खेला होते हैं तो आपसे पहले इसको चेकाते हैं चारण став पर जब सेड़ है तो ज्यादा तर लोग जो हैं वो यह चीजे भी करते हैं और ओम रेमिडीज को भी ट्राइ करते हैं अच्छर को आप होते हैं और साथ में कुछ और लगाने वाली अपनी रुटीन को बेहतर कर लेते हैं उसके बावचूद उनको लगता है कि हमारे डार्क सखल्स्थ उह वह बेदर नहीं हो रहे है तो फे वो डॉक्टर्स के पास आते हैं अच्छब आप डॉक्टर के पास आएंगे तो डॉक्टर् değer ने बेसेट्री आपकी सिकन का अनालासेस करना होता है अनलाई सिस्कन को बहुत जूरी है sometimes कुछ लोगों में यह होता है कि उनकी जो skin है उसकी इतनी ज्यादा, extraordinarily thin होती है, वैसे तो सभी होती है यहां से three times जो है, वो three chords thinner होती है बाकी face की skin से लेकिन पुछ लोगों की face की skin होती है तो उन लोगों की eyes के around skin होती है वो और ही ज्यादा पत्ली होती है, कि उसके अंदर से जो blood vessels है वो नजर आ रहे होते हैं और blood vessels का जो अपना कलर है जैसे veins का जो है वो blue color है, blueish new आना शुरू हो जाता है दूर से देखके वो dark लगता है और बहुत हैलो सी आईज लगती है और उसके इलावा जो है वो छोटे जो blood vessels है capillaries जो है वो red color की होती है उसका भी हुआ रहा होता है अब जब ये वाले shapes आरे होते हैं तो दूर से देखने में एक illusion क्रियेट होता है और वो illusion क्रियेट होता है कि बहुत ज्यादा dark eyes है ठीक है होती है कि वो जो stagnant blood होता है vessels में उसको move कराती है और उसकी वज़ा से आप को जो जो shade आ रहा होता है एक illusion क्रियेट हो रहा होता है वो बहतर रगना शुद हो जाता है पिर एक और इस तरह से eyes होती है analysis पर हम ये देखते हैं कि patient की eyes कैसी है कैसी है तो हमें पता चलता है कि patient की eyes बहुत ज्यादा yellow है यानि कि अंदर को धसीवी आँख है जब अंदर को धसीवी आँख होती है तो उससे एक illusion क्रियेट होता है कि बहुत ही ज्यादा dark color नजर आ रहा है ऐसे लोगों में फिलर को यूज करना बहुत अच्छा रहता है क्योंकि जब हम फिलर यूज करते हैं और उस हेलो को फिल कर देते हैं फिलर नुचे भी लगता है और सम्राइम्स हमने यहां पर भी लगाना होता है ताके आय जो है वो ज्यादा open और ज्यादा खुली रगे और वो अंदर को धसी भी ना लगे जब धसी नहीं लगती है तो आपको dark नहीं लगती है अब हम आजाते हैं कि कुछ लोगों में dark circles जो हैं वो कैसे होते हैं वो सिरफ और सिरफ brown color की discoloration या pigmentation ही होती है या प्रॉपर brown color की pigmentation ही होती है ऐसे लोगों में हम different तरह के slums use कर वाते है different तरह की creams use कर वाते है basic चीज इसको हम start कर वाते है उसके अंदर आजाता है white MC उसके पाद Glutathaiwan भी यहां पे सेफ होता है वो भी हम around eyes जो है वो use कर वाते है ठीक है चीज तो यह तो हो गया हमारे पास कि अगर आपके dark circles हैं तो आपने क्या करना है अपने आपको कुछ dark circles के हवारे से home remedies बता रही हूँ सबसे टॉप के वर जो आती है that is coffee आपने कुछ भी नहीं करना आपने यह करना है कि आपने कॉफी लेगा कॉफी का जो पाउडर होता है हरो में अवेलिबल होता है आम हम यूज कर रहे होते हैं उसमें आपने बिलिकुल few drops यानि के हमें थिक पेस्ट बनानी हैं हमें पानी क तो आपने थिक पेस्ट बनानी आप इतना पाउडर लेंगे उसी के हिसाब से आपने देखके उसके अंदर few drops डालने हैं ताके वो mix भी हो जाए और पेस्ट बन जाए उसको आपने आराम से यहां पे लगा लें ठीक है उसको आप यहां पे लगाएंगे इधर भी और आइस पाने लेके कॉटन को इसके अनड़ करके उसके तुम उतारना है रगर रगर के आपने बिलकुल नहीं उतारना क्योंकि अगर आपकी आइस की स्किन जो है वह बहुत जादा ड्राय और आपको डामज़ फील होगी उसके पाद एक अगर बहुत अची चीज जो है वह है खीर आप सब्सक्राइब इनको कम करने में और आपकी आइस को फ्रेशन अप करने में तो आपके कुछ नहीं करना आप खीरी को अची करा पानी से दो लें पानी से वाश करने के बाद पर उसको ड्राय करने के बाद उसको कल्दूकश करने और ग्रेट करने के बाद उसका पानी अब आपके पास जो एक फ्रेश और प्योर क्योंकबर का वोटर या जूस चो भी आप पहना चाहते हैं वो आगया अब आपने इसको क्या करना है कि आपने को इसमें डिप करना है और उसके बाद आप लगा लिए अच्छी करा लगा ले और उसको लगा रहने ते एट इसके इलावा क्या होता है इसके इलावा ग्रीन टी क्योंके बहुत अच्छा और बहुत अच्छा और बहुत अच्छा और बहुत अच्छी रहती रहती इसके लिए बहुत सिंपल है जैसे आप पानी गरम करते हैं उसके अंदर ग्रीन टी डाल देते हैं फ्रेश ब्रेश तो थोड़ा सा निकाल ले और उसको ठंडा कर ले और फिर उसके अंदर कॉटन जो है वो डिप करके और उसको लगा देना है all around your eye और इसको लगा रहने दें और तक्रीबन जो है वो आदे बंटे के लिए लगा रहने दें और फिर इसको हलके नियम दरम पानी से आप उतारते हैं ठीक है आप इसको लगाएंगे आँख के अंदर जाने के लिए तो जाहर है कोई भी चीज के इतनी है तो आपने इस तरह से आउपर एंड राउंड और ये छोटी उंड़ी में से कम प्रेशर होता है तो इस बेटर के आप इसको ली उस करें ठीक है जब आपने कोई application लगानी है उ चोटी उंड़ी के ओपर जोगने लिया और उसके बाद इसको आउपर एंड राउंड किया ऐसे ऐसे भी आप लगा सकते है जैसे कोई serum लगाना है वो आप इस तरह से भी लगा सकते है ठीक है अच्छा अब मैं आपको बताती हूँ कि हमारे पास चीजें क्या-क्या है जैस बतातर लोगों को लगता है कि इसके नहां से ड्राय भी हो जाती है अराउंड आइस तो यह दोनों चीजें कांबाक करेगा ठीक है उसके बाद मैं आपको दो कंसिस्टेंसी के अंदर वाइटमिन C लिखा रहें ठीक है यह 5% है और यह जो है यह 15% है हम ऐसे भी कर सकते हैं क अजिके हम 5 जिए लोगों के शुरू करें और हाइपोटेंसी पर जाए और ऐसे भी कर सकते हैं कि हाइपोटेंसी पर जाएं स्टार करें और लोगों को तेंसी से उसको में ठीक है अच्छा उसके बाद यह आपको वाइटमिन के की परीप निका रही हूं यह बहुत काम की क्योंकि जैसे मैं आपको बताया कि जिन लोगों की स्किल बहुत जादा पतली होती है उसके अंदर से वैसल्स नजर आरे होते हैं और उन वैसल्स का हूँ जो है वो एक इलूजिन कर रहा होता है पिग्मेंटिशन का उन सब लोगों के लिए वाइपमिन के बहुत अच्छी च्का है चुशा उसके बारं जिनोगों की स्किन पतली होते ही आराहंड आइस उसके अंदर एक व्हार प्रόबलम मिये होती कि इन पतली है उसका करें क्या तो उसके लिए भी कोलेचन का सरम है कोलेचन इलास्टन जो हमारी स्किन का सीमेंट है ठीक है? श्किन की आप समझद जो मेंन फैक्टर्स जो किस्टिंग बनाते हैं यही है तो यह बहुत ज्यादा है इसको लगाना बहुत ज्यादा है और वह बहुत अच्छा रहता है कि आप इसको यूज कराएं उन लोगों को जिनकी स्किन बहुत ज्यादा थिल होती है अराउंड आइस ठीक है अच्छा तो यह दोनों सेफ हैं यह दोनों सेफ हैं यह दोनों से अच्छा आप अच्छा थिल्यादा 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 थिल् लेल्म से को मे की डिमेडी करते हैं. जिसमने मटेफ पर हाँ हीमोगलोब 대해 है, लम्र लाइन धानी लीजल काम लीजल क्यों सेह dwars之後 हमैं. इम्मुनिटी और रिजिस्टेंस उसका बेतर होगा तो डेफिनेटली हमारे जो डार्क सरकल्स हैं वो बेतर रह सकेगी का सकेगी तो यह हो गया बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जो पर जिनको सप्रिमेंटेशन की जरूरत होती है तो साथ में हम खाने के लिए टेस्ट करव अब नहीं ठीप हो अगर ठीप नहीं हो रहा तो किया करते हैं जो सबसे बेस लाइन आप सभगें यह सबसे इनिशन चीज़ हम करते हैं ता इस सरम इंफूशन ठीक है जब आप कोई चीज दगाते हैं तो उसकी अब्सॉप्शिन एक हद तक हो सकती है 100% अब्सॉप्शिन जो उसकी नहीं हो पाती है लेकिन जब हम इंफूशन देते हैं मैडिसन की तो उससे यह होता है कि जो आपकी अजॉप्शन होती है वो क्या कहते हैं मैनी फोल्ड बढ़ जाती है और जब इतनी अच्छी होती है तो पर आपको रिजल्ट भी स्यादा मेलता है प्लस जिन लो ऑर यह मैठृट इट सेल्फ पापको रिजल्ड देता है तो उसके बाद आ जाता है कि और आम क्या करते हैं कि त्र इंदर आ जाता है a carboxy therapy Karpoxy therapy में oxygen जो हे इंफुस की जाती है आइस के रांड जब हो इंफुस करते हैं तो आप देहिए कि उब्यक्त बहुत अच्छा और अर फ्रेश आपकी रekन्स की सिकन्स को जो है वह इसके जाता है, और यह अच्छल के अच्छ निए ने जानल तरह ऑगलकी, अवह ज़ूरी है, भुग के अच्छा मातिट रहता है ऐसे लोगों के लिए चिंग की, और यहीं कि ब्राउन कर्कार्ण की यह स्क्राइशन है इसके बार आ जाए कि हम साथ-साथ की बात भी करहें हैं आ स्क्राइजिंग आराउंड थी एक च्सक्टेश्टो पर इसकी स्क्राइजिंग दूर्डवा रही है और उसके साथ साथ ठीक है, यह जो है, इसके अंदर जो है, वो रिंकल्स पढ़ने का चांस भी होता है, फाइन लाइन्स तो होती है, जो कि बिलकुल आपने एक रिंकल्च रिपॉन के कपड़े की करा जो आपको नजर आजाए हो, और जो रिंकल्स होते हैं, वो आपको एक्स लगाना शुरू करते हैं, अब मैं आपको दिखाने लगी हूँ एक यह, एज करेक्टर आइ सिरम, यह जो सिरम है, यह चार चीटों के लिए काम करता है, ठीक है, इसके अंदर फाइन लाइन्स हैं, रिंकल्स हैं, डाक सिर्कल्स हैं और पफी आइस, ठीक है, इन चार चीट सकते हैं, ठीक है, अचार चीट, उसके बाद मैं आपको दिखा रहे हूँ कि स्किन जो है, वो पतली भी होती है, और एज और ताइम के साथ जो है, तो हम टाइटनिंग जाते हैं, अब जो मैं आपको दिखा रहे हूँ क्रीम यह जो है, यह बेसिकली टाइटनिंग करती है, यह Eyes के अरांड आप लगाना शुरू करेंगे, फिर उमाजाते है कि जो क्रिंकल शिपॉन की तरह हम देख रहे हैं कि जी क्रिंकल या फिर फाइं लाइन्स बहुत सारी बोरी होती है, एज के साथ, टाहिं के साथ, तो फिर यह फिलर वाली क्रीम में आपको दिखा रही हूँ, यह फिलर वाली क्रीम जो है बहुत जबरदस्त रहती है और यह हम यूज करवा सकते हैं as a maintenance fee or as a treatment fee लेकिन याद रखें कि जिस वकर आपको wrinkles पढ़ चुके हैं और फिर आप लॉक्टर के पास आएंगे तो फिर चीजें नगा के रुम उसको डिले नी कर सकते हैं या चीजें लगा के उसको नी कर सकते हैं पिर उसकी correction जो है वो definitely किसी ना किसी procedure के फूर ही करनी पड़ती है अब हम आज आते हैं कि procedure है क्या-क्या होते हैं इस जगा के उपर सबसे बड़ी चीज को यह हो रही होती है कि ज्यादा तर लोग जो होते हैं या बहुत कॉमन ही देखा गया है कि पफी आइस बहुत रहना शुग हो जाते ही ठीक है या आप मोटे मोटे जो है वो पफ्स बन कि आपनिंग बात कर रही हूँ देखा रही हैं दीपुफिं इंजेक्शन ठीक है यह रही है यह जो लगाते हैं तो जोप्फी एरिया होते हैं वो दीपुफ हो जाते हैं जब आप इसको बड़ी को पुरे का पुरा लुक ही चेज हो जाएगा और वो जो पफी आईस हमें पुरी लगरी होती है, वो जाएं ठीक है, और यह एक ही दफ़ा आपने सेशन लेकर खतम कराना होता है, और यह दुबारा नहीं होती है, और इसकी आपको maintenance नहीं करना होती है, पिर हम हाजाते हैं, क्यों और चीज होती है, और इस मीजो थेरपी, मीजो थेरपी जो है, इस इसके बाद हम आज एक हैं थरेग्स, तो यहां पर यहाँ थरेग्स भी यूज करते हैं, वह जो आपकी लाग्स या लूस किन होती है या उसके पाद अलावा फाइन लाइनस होती है, उन को छतम करते हैं, क्योंकि जब एक भाद लिगाते हैं, तो नाच्रियली को अलिज ए मुस्ट होती इस एरिया में और उससे आपको बहुत पड़ेगा। उसके बाद हम आचाते हैं और क्या चीज हम करते हैं। आप समने उसका नाम सुना होगा। और फिलर्स हम यूज करते हैं किसलिए कि हम चाहते हैं आँके अंदर कुद्धस कही हैं। उसको हम कवर कर लें। और उसके साथ साथ सम्टाइम्स यह होता है कि बहुत ज्यादा ड्राइड पार्च्ट स्केम होती है। कुछ लोगों की नासे और पत्ली यह बहुत होती है। तो उसमें फिलर्स जो हैं वो बहुत अच्छा काम परते हैं। ठीके जी। तो यह थी हमारी कुछ चीजें जिसमें मैं आपको हों प्रेमिनीज की बताई है। और उसके साथ साथ मैं आपको यह भी बता दिया है। कि पहले हम अपका अनालीस कर के जब आपको Analyse कर के जाएंगे तो हम आपको अपिकेशन से ही स्टाट कराएंगे। लेकिन अगर एप्लिकेशन यूज़ करने के बावजूद या सप्लिमेंट्स यूज़ करने के बावजूद जो है वह हम एफार नहीं पढ़ता तो फर अब्यस्ली हम क्लिनिकल बेस्ट प्रोसीजर जो है उनकी तरह चाह सकते हैं जी अब आपके क्वेस्टिन पढ़ना चलिए करते हैं मूनस्काय कहा है तो आपने अपनी सप्लिमेंटेशन जो है वह जरूर लेनी है ताकि आपका आयरन आपका हीमोग्रोवन जो है वह फूरा हो सके और उसके साथ-साथ लगाने के लिए लिए मैंने दो क्रीम्स दिखाई मैंने अपको वाइटमिन सी दिखाया ठीक है आफरी दोनों चीजें लुज कर सकते हैं वर याद रखे कि अगर आप इनीमिक है तो आप कैसे ठीक होगी उसके लिए सप्लिमेंटेशन लेना और अपना इनीमिया उसको खतम करना पहार जुरूरी है मुनस्काय कह रहे हैं आप ने यूज किया हो और अच्छा हो अच्छा आप थोड़ा सा वेट करें मैं दिखाती हूँ इसमें सीजर ड्राइ शैंपू लिखा दे मैं आपको ड्राइ शैंपू दिखारी हूँ मैं आपको इसलिए दिखारी हूँ ताके आपको अंदाजा हो जाए कि ड्राइ अच्छी क्वालिटी का ड्राइ शैंपू है और जब आपके बालों को एक फ्रेश फ्रेश फ्रेग्रेंस भी देगा और चुल लुक है वो भी बिल्कुल फ्रेश रह देगा ठीक है यह आपको अनलाइन लेना पड़ेका यह ज्यादा तरह आपको इस तरह से अवेलेबल नही 24वोल ख्रेश व कर देया हुगा थीकर और शर्मसीघे झालिगें तकाम अवेलेबल हो अवेलेबल आ ज्यादा कर एवापको अिल्गल जाएने रगेंगा है वेलेबल है तो आपको अल्लाइनों कुछ तरह को हैं मुंसकै कर्देखार हैं प्लूटेश थेक्ड तेस निहें और दिफ्रेंस बता दू जो सोग होते हैं उनका लादर गराने के लिए उनको जाबर रॉब करना पड़ता है और उनका पी है बालन्स नहीं होता और जो आपके होते हैं फेस वाशे सोगे यूजी उनका पीएच बालन्स अधा है और वो अलवड लिक्विड फॉर्म में या फिर फोमी consistency में होते हैं जिसकी वजह से आपको rubbing action में ही करना पड़ता Moon Sky कहरे हैं आपने कहा था कि Sulphate free shampoo use करे name बता दे जो market में available हो Moon Sky मैंने बहुत दफा बताया है आपको L'Oreal के Sulphate free shampoos easily available है इसके इलावा आपको किसे available है जो के easily available है वो आ जाते है आपको किसी का भी ले सकते हैं Moon Sky कहरे हैं आपके क्लिनिक में lip balm है कौन सी है विंटर में बहुत जाते हैं जी lip balms available है क्लिनिक में आप क्लिनिक के नंबर्स दिस्प्ले होड़े हैं उसके कॉल करके information ले सकते हैं details ले सकते हैं और मगवा भी सकते हैं शाजिया हामित कही है असलाम अलेकुम I'm your fan from 15 years please suggest glowing and fairness cream for teenagers वाव शाजिया आप मुझे last 15 years से जहें वो follow कर रही है thank you very much अच्छा जो teenagers हैं उनके लिए इस किसमती दो जैसे मेरी प्रीम करने इखाया है उनकी यह दोना हुआ रही है ठीक है वो यह ले सकते हैं यह लगा सकते हैं सुगा लगा जा से पहरे लिगाई जासकते हैं और रात में सोने से पहरे भी लगा तो सब्सक्राइब लगाएं मुझ काया है तो फिर्स जोस वैक्सिनेशन के बाद सेकंड डोस वान मन से कितना डिले और कर सकते हैं इस बेडर कि आप इसको डिले ना करें और 23-28 days का स्वैंग होता है उसमें आप लगा लें लेकिन अगर लेट भी हो गए है तो प्लीज जड़ी जा सकते हैं जाएं और अपनी वैक्सिनेशन की सेकंड डोस लगा लें ठीक है हसना है मुगल कह रहे हैं असलाम अलेकुम मैम कैसी हैं आप मैं वेकुल चीख हूं हसना है मैम मुझे आजकर बहुत अक्नी हो रही है इसमेक्स टैबलेट ले सकती हूँ 5 दिनों के लिए जी आप ले सकती है लेकिन याद रखें कि यह जो होता है ना जो एंटिवाराटिक् अगर आप 5-7 देस लेना शाहती है तो ले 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 उसके बाद ना ले और अगर आपकी अपनी सेटल नहीं हो रही है यह सेटल नहीं रही है तो फिर आपने दॉप्र जरूर दिखाना है ठीक है उसके बाद हफसा अबएर के एक दिन संडॉक ना लगाने के साइट शाहतो ले लेश्स कानसल आउट कर सकते हैं जो हम बूस्ट ज़ज राद को लेगाते हैं जो भी भी रूस कर रहे हो रातो जी आप कर सकते हैं तो यह क। यह अट डाद कर्दा की अपता चलिए आप चलिए ऑप चल बाद आपको ज़गे है और तो एक लाद में ठीक हाई थ बजी हाए एफान कही है मैं क्या बडी वाइस्टिराइजर बडादे अचा वजी हाए जो हमारे पास होते हैं युजिली फिर भूटत एक्सपेंसिव यह थोड़े से एक्सपेंसिव होते हैं का अप कोशिश करें कि जिनका पी-एच बैलनस हो जो मौस्टिराइजर वो सर्द करें हैं हफसा अबैट के लिए अस्कलाम अलेकुम्यों युदर प्रेस्टर्मटोलजिस्ट विकर्स आप फ्री ऑफ कॉस्ट हमें गाइट करती हैं हमारी स्कीन की केर करती हैं कुप इटा थैंक्यू बरी मच अफसा मैं डेफिरिटली आप लोगों से ही मिलने के लिए आती अबल क्लेंजिस्ग का मतलब यह होता है कि दो तरह के लिए खुज करना और आप लिए खर और युज ठोडर करने से पहले ही चाती है अच्छा इसमें डावल क्लेंज करने का तरीका क्या है आप कोई से भी वेड़ आप कोई से भी जो है वो तार सकते हैं एक मेक अर्मोवर आप ťे क्लिंजर से क्लिंजर करेंगी ठीक है क्लिंजर्स इस 13ुरर्ट इसां में होते हैं चैमररन फार्वरम में होते इस इंदेज़ से छ creativity में टेकpes उसके बाद आप उससे cleansing करेंगे, और cleansing करने के बाद पिर आप face wash करेंगे, this is called as double cleansing, ठीक है, double cleansing का मतलब यह नहीं है कि आपने face wash को दो दफा पेस के लगा लिए और double cleansing होगी, उससे कोई cleansing नहीं होती है, ठीक है, हाफसा हुएक के नहीं है, क्या adapt coprene underarms, पुर light करने के लिए यू आप बार बार आंसर भेजें क्योंकि जो मैंने last time question पूचा था, उसकी balloting हमने इस week में कर देनी है, और फिर मैं जो coming week in this session होगा, उसके अंदर विनर को अनौन्स कर दो, ठीक है, मैं फिर से इतपा question पूच लेती हूँ, मैंने पूचा था, कि जो whitening pills होती है, उसका जो common, most common ingredient है, उनमें क्या कृता है, ठीक है, आपने उसके नाम बता है, आपने उसके नाम बता है, आप सब बात करी है, मैं सब्सक्राइब करें है, मैं सब्सक्राइब करती है, क्या ने जी मैं यह दोनों चीज़े रेकेमें करती है, जैने महमर कही है, I admire your dedication to come live every week despite being busy all the week, पर हुचे आपने से बात करके और मनकात करके अच्छा लगता है, बजी अरपान कही है, मैं मेरे 2C section हुए है, anesthesia spinal था, अब मेरी back में पें रहता है, कुछ बता दें, वैसे बजी यह जादा तर कुछ अर्सा रहने के बात ठीक हो जाता है, बट अगर आपको परसिस्ट कर रहा है, तो इस बेडर के आप एक तफा और्थोपेडिक को दिखा दें, ठीक है, हडियों गाला जो डॉक्टर गोता है, उसको एक तफा दिखा दें, बताने से कुछ नी होगा, आपको अपनी पुजिशन में पड़ेगी कि आप अपनी किस पुजिशन में क्या होता है, और क्यूंकि इस बड़ेगी को दिखा देंगे, इस की बज्जा से आपको दर्धर रही होती है, इस बेडर के आपको दिखा दें, ठीक है, हडियों के जो डॉक्टर होते हैं, उनको दिखा दें, वो आपको हैल्प आउट कर देंगे, कि अगर तो आपकी पुजिशन या चीज सही रखन इस बालों को सही रह सकता है, या को युण ने मेडिसन ऐसी एड़ कर देंगे, तो वो आपको दे देगे, अब सबढ़ के लिए बालों को सिल्की एंड स्मूथ करने के लिए को ये पोड़िब से रखने के लिए बता दें, अच्छा जी मैं दिखाते हूँ, दोनों जितनी अच्छी क्वालिटी होगी, उतना अच्छा ही रिजाट होगा, ठीक है, मैं आपको यहाँ पे दो सर्म्स तिखाने लगी हूँ, जो के आप वेट हैर पे यूज कर सकते हैं, ठीक है, ये देखे, ये बहुत अच्छी क्वालिटी का है, और ये एक्स्पैंसिव नही बेखे, क्लिनक पे अवेलबल है, और अगर आपको इनकी डिटेल्स चाहिए हो या और पी इंफ्रमेशन चाहिए हो तो तो इसक्र आपको अपको अपकर सकते हैं, असलाम अलेकूं पायम, जी, वालेकूं असलाम, हफशा अवैर के लिए ए एंजॉइ यूर अफ्य सेशन, thank से हेई एक टाइम सकता है. एक टाइम से जब जब उसकाता है, एक टाइम सबसे पेहन एक टार हो電ा हो आप चलिनक चारेइगे, चलिनज करने के बाद बढ़ हमी चुमعة थाय। करेंगे और exfoliate करने के बाद पिर शि तो क्के भाने के भाद पुप पिए को अटाने के भाद पिर टोने क्रीम को राखा सकते हैं तोर्णी की और रवस्टराइज शन्स के बाद अफी मास्क पुप अच्छा सबसे पहले तो जादा अच्छो तरही है कि आप माइनोचिजन की स्प्रेय जो है 2.5% उससे स्टार्ट कर दें उसको लगाना शुदू करें उसको एट लीस्ट की मांस लगाए और उसका रिजर्ड देखें ठीक है अनिला राजा के लिए है ए एएक परसेंट पीर यूज करने के बाद स्केल पील होती है क्या और इसको यूज करने के बाद हम डोनर और नाइच प pienम यूज कर सकते हैं जी आप बिल्कुल यूज कर सकते हैं, मुझे नी परता आप कौन सा AHA 8% यूज कर रही है, क्योंकि यूज करते हैं और इंको यूज करने का तरीका भी फरक होता है, ठीक है, तो बीवेर ओफ इट, कि ये नी होता कि हर जो AHA 1% है, उसके लगाने का एक ही तरीका होगा, और व जो बांग तक यूज करने हैं, और इनका रजल कब तक मिलेगा, आपकी प्रिस्क्रिप्शन पर उपर उसके अपर और या पर मैंने जहाएंगी तैबलिक्स लिखी नी है, उसके आगे लिखा होगा कि आपने इसको कैसे खाना है, और कितनी देर उसकार ना है, उसको पढ़ अप मेशा युज करते हैं, आप हुंज करते हैं, उसको कोई हर्च नहीं है, और यूजिली छो है वो पीक, को आप 10-15 ज़े एक दफा यूज करें, 15 जड़ी-ज़ी ज़्दी यूज़ना करें, 15 ज़े एक दफा यूज नहीं तो वो अच्छा रहता है और आप यूज करत उसके और नहीं है अच्छा कोई है वो लगा सातने है ठीके इस बित मैसी ट्राइब नहीं तो आप कर ले ठीके घर से तो यही मैं आपको बताओ मने उसके लावा ने अच्छा उसके बाद ट्रावलिं इन विलिश लॉग्स कहीं मा Am Derma Futur Brightening Serum में Alpha Algodine है अगर है तो कितने percent है ah Brightening Serum Derm productivity Brightening Serum इसका अच्छा है और इसके इंदर मेरे हढ़े हैtime Thiska Brightening Serum है वो Vitamin A के साहथ है आर उसके अनर Vitamin A इसको 2% है उसा जादा नहीं एंचीक Sabah Khan कहा है कि मा Am Iske I Around और उपर भुषा 마음 आपने सेयसावा, हमने पूरे का पूरा सेशन इसे किया है, आप इसको दुवारा देखें और जोगी चीज आपको समझ आरी है, क्योंकि उसमें मैंने सारी चीजे कवर करने की कोशिश की है, तो जो आपके लिए प्रोप्याइट चीजों आप इसको पिकन चूज कर सकते हैं आप इसको दुबारा से देख लें और उसमें से आपको सारी इंफ्रमेशन ने जाएगी असान मोगल कह रहे है, सराम लेको मैं, मेरा एक साल का वीटा पोहत वीख है, अगर पैदी क्यों और मिल्क में मिक्स मिल्क में मिल्क में मिक्स करके देश सकते हैं, क्या इसकोल है और उसे बच्चों के लिए पेरेंस क्या करें, इस बारे में हम पेरेंस बहुत परिशान हैं अच्छा मैं खूए चीज बताना चाहती हम, सारे बच्चे भी दिफरेंट होते हैं, ऐसा बिल्कुल होगा के हर बच्चा वो कोई स्टैंडर्ड तगीका है और उसमें बच्चे ने खाना है, और इतना खाना है, और सारे बच्चे एक जैसे होगे, एक जैसे उनकी बड़ी और एक जैसे हमकी हाइट बड़ेगी एक जैसे हमका वेट बड़े का ऐसा बिखुल नहीं होता मदर्शो होती है वो ज्यादा परिशान स्की हो जाती है कि उनको लगता है कि उनका बच्चा कुछ नहीं खाता दूसरे का बच्चा जो है वो इतना बड़ा हो रहे है मोटू हो रहा है और प्यारा हो रहा है और यह मेरा बच्चा जो है उस इतना बड़ा क्यों हो रहा है उस इतना मोटा क्यों हो रहा है उतना हेल्दी क्यों हो रहा है देखें हर वोड़ी फर्फ होती है सम्टाइम्स ऐसी वोड़ी होती है कि और का वर्टाबलिसम ऐसा होता है क वोटी हो कहीं ही रेती है, मतलब वो बच्चा आप इसको सुबह से लिए के रात तक में खिला ले, उसने मोटा या चबी नहीं होना तो इसने नहीं होना, ठीक है, मैं आपको यह कहना चाहते हूं कि पीडिया शोर देतो सकते हैं, लेकिन जब आप पीडिया शोर देनी तो तो आप ऐसे के आप आप नाचरल चीजों के रख रखें उसने, नाचरल चीजों पे त्रन टेफेर्ट देवया नाथने, उसके पीच्छ नँढगेएं उस jar-चीजों अप्र पार चाह लिगर उसके पीछेना पर उसकीज यह प्रें हैं, आप भोशिश करें के रखें, यह करें और थिट को ख मुवाँ है को नियुक्ता BunuAyah एंषिके टोशिषव करने दें तु कि टेखने और थी चाल शार सपाइगे और कोई झाल थथ। फ्रॉर्ट टेस्ट हरा राद टेस्ट आप नोगी। को घर प्रॉशिश करतें लाद बार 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 राद या ब्लैंड सी चीजे देंगे तो बच्चों को नहीं भी पसादाती कि हर बच्चे कर टेस्ट फर्क होता है और उसको नहीं अच्छी लगती है तो उसको खाता नहीं है तो पुर्ण निंगाए का और तो चुछ निए लेता है कि आप खिलाते हैं बच्चे तो तो बच्छा पी तो लेता है लिन पर उसके बाद तो हो सूचें कि ओल एक यह जो पी घे ज़िए, पीदिधी निह कुछ निहा बतुकता है तो वो बिरकुल नहीं खाते, तो आप ट्राय करें, इंशाला आपका बच्चा भी खालेगा, और दूसरी बात यह है कि अगर वो एक्टिव है, और अगर वो मोटा नहीं भी होता, एनर्जाटिक रहता है, खेलता है, बोलता है, सारे के सारे माइस्टों उसके ठीक हैं, तो प दिनर है, और अपना बहुत फ्याल रखें, और खुश रहें, और बिल्कुल पॉजिटिव रहें, और मैं फिर से कहूंगी, पहले भार बार कहती रहीं हूं कि जल्दी से जल्दी जो है, वो वाक्सिनेशन करवा लें, अपनी वाक्सिनेशन सब लोग, सब लोग जितनी जल झाल